Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे कुछ क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं CHS entrance exam में 2016 में। ओके, 2016। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे हम 2016 के कुछ क्वेश्चंस। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, which of the following is a Pythagorean triplet. तो हमें पता करना है कि इसमें से कौन सा जो है पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो हम पढ़े हुए हैं कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट का जो कंडीशन होता है वो टू एम, पहला जो ट्रिपलेट होना चाहिए वो टू एम होना चाहिए, और M square minus one second होना चाहिए, और जो थर्ड वन है एम स्क्वायर प्लस वन होना चाहिए। मतलब ये कंडीशंस होनी चाहिए उसमें, तो उसी को बोलेंगे हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट। तो ध्यान दीजिए सब में लागू होता है कि नहीं। तो पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो टू में तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे टू में, तो टू को क्या लिखेंगे यहाँ पे, टू बराबर हम इक्वेट कर देंगे टू एम से, और यहाँ से निकाल लेंगे एम की वैल्यू। तो एम बराबर मिलेगा यहाँ पे वन पहले वाले केस में, ठीक है। तो एम बराबर वन मिलेगा तो ये थ्री जो है इक्वल होना चाहिए एम स्क्वायर माइनस वन के। तो हम यदि करते हैं एम स्क्वायर माइनस वन तो मिलेगा हमें वन स्क्वायर माइनस वन, और वन स्क्वायर माइनस वन क्या होता है, जीरो होता है, मतलब ये वाला फेल हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है हम सबको चेक कर लेंगे, फाइनली देखेंगे कि हमारा डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। देखिए डी वाला हम चेक करते हैं, यदि हम टू एम बराबर लिखते हैं एट तो एम बराबर मिलेगा फोर, और अब निकालेंगे यदि एम स्क्वायर माइनस वन तो मिलेगा हमें फोर का स्क्वायर माइनस वन, मतलब कि सिक्सटीन माइनस वन मतलब कि फिफ्टीन, और देखिए यहाँ पर फिफ्टीन लिखा हुआ है, ओके, ये वाला। उसके बाद एम स्क्वायर प्लस वन निकाल सकते हैं, और ये निकालेंगे तो मिलेगा हमें sixteen plus one means seventeen, और सेवनटीन में देखिए लिखा हुआ है। इट, इसका मतलब कि जो ऑप्शन डी है वो करेक्ट है, यही आपका पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर अब आपके पास है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, जो कि सेकंड क्वेश्चन है इस वीडियो में। तो कह रहा है कि what is the value of cube root of seven hundred twenty one upon minus five hundred twelve is equal to, इसकी वैल्यू क्या होगी ये पूछा हुआ है। तो क्या करेंगे यहाँ पर क्यूब रूट निकाल लेंगे। क्यूब रूट कैसे निकालते हैं, क्या करना पड़ेगा कि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन को फैक्टराइजेशन करना पड़ेगा। तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन के करेंगे फैक्टराइजेशन तो पहले नाइन से कर लीजिए, नाइन एट जा सेवेंटी टू और नाइन वन जा नाइन, फिर नाइन नाइन जा एट्टी वन और नाइन वन जा नाइन, मतलब नाइन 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 तीन बार आएगा, मतलब कि ऊपर लिख सकते हैं हम nine into nine into nine whole upon minus five hundred twelve को भी कर लीजिए, तो माइनस फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का फैक्टराइजेशन करेंगे तो एट से करिए पहले, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ओके एट सिक्स जा होगा, एट सिक्स जा Forty eight and two and three thirty two हो जाएगा, एट फोर जा thirty two, okay, and eight eight जा सिक्सटी फोर, मीन्स ये एट वन, मतलब कि एट एट थ्री टाइम्स आएगा। और यहाँ पर जो एट लिखेंगे वो minus eight multiplied by minus eight multiplied by minus eight लिख सकते हैं ऐसा, क्योंकि तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फाइनली निगेटिव साइन आएगा, तो इतना लिखना पड़ेगा। और उसके बाद से इसमें से क्या करना पड़ेगा, तीन तीन पेयर बाहर निकाल लीजिए, एक नाइन निकलेगा और इसमें से एक पेयर निकलेगा, मतलब एक जो ट्रिपलेट निकलेगा वो निकलेगा माइनस एट निकलेगा। तो nine upon minus eight means इसको लिख सकते हैं हम माइनस नाइन अपान एट, ठीक है। ये माइनस को ऊपर ले सकते हैं क्योंकि माइनस वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में भी, तो माइनस नाइन अपान एट हो जाएगा आंसर, मतलब कि ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। ओके ओके, तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका 54। यहाँ पर क्या बोला है कि if x minus one upon x equal to six then the value of x square plus one upon x square is. तो यहाँ पर इसकी वैल्यू दे दिया है सिक्स, तो इसका पूछ रहा है। तो देखिए हम लोग जानते हैं क्या करते हैं यहाँ पर कि जब दिया रहता है x minus one upon x equal to six तो बोथ साइड्स में स्क्वायर कर देते हैं। स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ मिलेगा x square plus one upon x का whole square means one upon x square हो जाएगा, और minus two into a b, two into x into one upon x होगा, इक्वल टू सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है। अब यहाँ पर देखिए एक्स और एक्स कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, और फाइनली हमें मिलेगा केवल इतना, माइनस टू मिलेगा, मीन्स मिल जाएगा x square plus one upon x square minus two equal to thirty six. हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है केवल इतना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है। तो हम इसको रहने देंगे, x square plus one upon x square equal to two को हम राइट साइड में ट्रांसपोज कर देंगे, तो थर्टी सिक्स प्लस टू हो जाएगा, मीन्स थर्टी एट हो जाएगा, और यही आपका आंसर है, क्योंकि यहाँ पर x square plus one upon x square की वैल्यू पूछा है, तो यही आपका है thirty eight, option B. Okay okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है fifty five. The value of x in ten cube plus x cube is equal to one cube plus twelve cube is. तो x का वैल्यू बताना है यहाँ पर, x की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पर जो भी दिया हुआ है उसका क्यूब कर लीजिए, तो टेन का क्यूब करेंगे तो क्या मिलेगा, one thousand plus x cube वैसे रहने दीजिए is equal to one cube करेंगे तो वन ही रहेगा, प्लस सेवन ट्वेल्व का क्यूब करेंगे तो मिलेगा आपको वन सेवन टू एट। आप जो है ट्वेंटी तक क्यूब क्यूब जो है क्यूब्स ऑफ नंबर्स ट्वेंटी तक याद कर लीजिए, क्योंकि आप प्रिपेयर कर रहे हैं यहाँ पर CHS का, तो बिल्कुल आपको याद होना चाहिए, कम से कम ट्वेंटी तक एकदम याद कर लीजिए क्यूब और स्क्वायर भी। तो यहाँ पर इतना हो जाएगा। अब यहाँ से one thousand plus x cube equal to यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो मिलेगा हमें वन सेवन टू नाइन। अब ये एक्स वन थाउजेंड क्या करेंगे, माइनस करेंगे तो मिल जाएगा एक्स क्यूब इक्वल टू मिल जाएगा one seven two nine minus one thousand. ये जब माइनस करेंगे देखिए यहाँ पर वन थाउजेंड केवल वन केवल कैंसिल आउट हो जाएगा और सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन बच जाएगा, तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन आएगा। और हम जानते हैं कि एक्स क्यूब बराबर यहाँ पर सेवन ट्वेंटी नाइन जो होता है वो नाइन का क्यूब होता है, और हम x की वैल्यू अब निकाल सकते हैं नाइन, ठीक है। तो आपका x इक्वल टू क्या होगा, नाइन होगा answer, means option A is correct. मतलब यहाँ पर एक्चुअली सेवन ट्वेंटी नाइन का फैक्टराइजेशन कर लेंगे, फैक्टराइजेशन करेंगे तो आपको नाइन का क्यूब मिलेगा और x बराबर नाइन मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है फिफ्टी सिक्स। यहाँ पर if x plus y plus z equal to twelve and x square plus y square plus z square equal to sixty four, the value of x y plus y z plus z x is. तो यहाँ पर क्या करेंगे, जो यहाँ पर दिया हुआ है आपका x plus y plus z की वैल्यू दे दिया है कितना, ट्वेल्व। अब दोनों तरफ क्या कर लीजिए, पहले स्क्वायर कर लीजिए, हमें निकालना है इसकी वैल्यू ना, इसकी स्क्वायर करेंगे दोनों तरफ तो क्या मिलेगा, यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा x square plus y square plus ये हो जाएगा z square plus two x y plus two y z plus two z x equal to मिल जाएगा क्या, वन हंड्रेड फोर्टी फोर। अब यहाँ पर हमें निकालना एक्चुअली है इतना, तो हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा कहाँ से निकलेगा। तो यहाँ पर और यहाँ ये, ये जो आपको मिल दिख रहा है थ्री टर्म्स, इसमें से टू यदि कॉमन ले लेंगे तो हमारा कुछ आएगा। देखिए यहाँ पर x square plus y square plus z square की वैल्यू दे दिया है सिक्सटी फोर, यहाँ पर रख लेंगे सिक्सटी फोर प्लस इसमें से टू कॉमन ले लेंगे तो मिल जाएगा x y plus y z plus z x equal to one hundred forty four. अब ये सिक्सटी फोर को माइनस करिए और टू से डिवाइड करिए, यही करना पड़ेगा। तो x y plus y z plus z x की वैल्यू मिल जाएगी और ये मिलेगा आपको one forty four minus sixty four, और जो भी आएगा अपान करना पड़ेगा इस टू से, अपान टू। तो यहीं पर सॉल्व कर लेते हैं इसको, क्या मिलेगा वन फोर्टी फोर में से करेंगे तो यहाँ जीरो बचेगा, फोर फोर, और यहाँ पे फोर्टीन में से सिक्स बचे घटाएंगे तो एट बनेगा, अपन टू कटेगा, यहाँ पे फोर्टी मिल जाएगा। Means forty is your right answer, means option B is your correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है फिफ्टी सेवन। कह रहा है कि lottery has one hundred prizes and its one lakh tickets were sold, what is the probability of winning from the purchase of single ticket. तो प्रोबेबिलिटी क्या होती है, प्रोबेबिलिटी मतलब कि आपने जितना खरीदा है उसको ऊपर लिखते हैं। मीन्स यहां पर देखिए आपके पास है वन लाख टोटल, वन लाख टोटल जो है टिकट्स हैं, उसमें से आप एक ही तो खरीदेंगे, और एक खरीदेंगे कितने में से, वन अपान वन लाख यहाँ लिख दीजिए। तो ये जो वन लाख लिखेंगे आप, ये बता रहा है कि यही प्रोबेबिलिटी आपकी, मतलब जीतने की प्रोबेबिलिटी, विन करने की। लेकिन आप जब जीतेंगे तो इतना प्रोबेबिलिटी है, लेकिन वन हंड्रेड प्राइजेस भी तो हैं। इसका मतलब कि इन हंड्रेड प्राइजेस में से आपको एक तो मिल ही सकता है। तो यदि एक प्राइज होता ना तब जाकर प्रोबेबिलिटी यही आंसर हो जाता, लेकिन हंड्रेड प्राइजेस दे दिया है तो इसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
ठीक है, मतलब इस प्रोबेबिलिटी के हिसाब से मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो जो मिलेगा वही आपकी एक्चुअल प्रोबेबिलिटी होगी, क्योंकि हंड्रेड में से थोड़ा सा कम प्रोबेबिलिटी हो जाएगी आपकी, मतलब प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी, कहने का मतलब विन करने की। दो जीरो जो है दो जीरो कैंसिल हो जाएगा और मिलेगा आपको one upon one triple zero, मतलब वन अपान वन थाउजेंड, ये हो जाएगी प्रोबेबिलिटी नेक्स्ट, और यही आपका ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ओके।